एक लड़के अपने रूममेट्स से अपसेस्ट हो जाती है उसे पाने के लिए वो कुछ भी कर सकती है उसके रास्ते में जोपी आए उसे वो हट्टा देती है हलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको इसी गन से परबेस्ट अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट्स जरूर कर दीजेगा अब बीना किसी दरीगे एकस्पिनेशन स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हम अमारी मेन गैरेक्टर सारा को देखते है जो एजुकेशन के लिए एक न्यू यूनिवसिटी में आई हुई है वहाँ पर अपने होस्टेल में सारी चीजों को सेट कर दिया वही पर उसे और एक लड़की मिली जो उसकी फ्रेंड बन गए इस लड़की का नाम था ट्रेसी है सारा के रूम में और एक रूम में रहने वाली है पर अब तब वहावर भोच ही नहीं थी रात में ट्रेसी और उसके फ्रेंड पार्टी करने वाले थे तो उन्होंने सारा को भी इन्वाइट कर लिया सारा को ड्रंग नहीं होना था तो सिर्व उसने पंच पिया। और फिर भी वो ड्रंग हो गई थी। पार्टी में अचाना से उस स्टीफन से टकरा जाती है। उसका ड्रिंग उसके स्करड पर गिर गया था। इसे निकालने के लिए स्टीफन ने उसे हल्प किये। स्टीफन इसी बार्डी में ड्रमर था वो गहता है मैं जान बुछ कर तुमसे टकराया था मुझे लगा था कि हम दोनों बात कर पाए पर सारा जादा उससे बात करने में इंटरेस्टेड नहीं थी उसकी फ्रेंड ट्रेसी ने बहुत ही जादा पीली थी वो कुछ भी करने वाली थी इसे पहले सारा और स्टीफन उसे अपने होस्टेल में छोड़ देते हैं आते आते सारा और स्टीफन ने बाते की एक दुसरे को लाइक करने लग गये थे जाते वक्त सारा स्टीफन को किस करकर जाती है वो जब उने रूम में आए तो उसके रूम मेंट आ चुकी थी उसके रूम मेंट का नाम है रेवेका रेवेका हमारी और एक में क्यारेक्टर है अगली सुबा सारा डारी लिए तीन बजे उठती है रेवेका और उसका इंट्रडक्शन प्रॉपरली अभी हुआ रेवेका सारा पुछती है कि क्या तुम मेरे साथ बुक्स टोराओगी सारा वे इसके लिए मानगी जब बुक्स खरीत रहे थे तो सारा को अपने एक्स बॉइफ्रेंट जिसका नामे जेसन इसका कॉल आता है इनका ब्रेकप हुए बहुत दिन हो चुके पर फिर भी जेसन सारा के पीछा नहीं छोड़ता रेवेका ने सारा से पूछा कि ऐसा क्या हुआ था तुम्हारा ब्रेकप क्यों हुआ सारा कहती है कि हम दोनों एक ही कॉलेज में जाने वाले थे मुझे एक अच्छे कॉलेज में एंडमिशन मिल गए और जेसन को नहीं मिले मैंने मेरा अच्छे कॉलेज का सीट छोड़ दिया था वो डारेक्ली जेसन को मिल गया और उसने वो एक्सेप्ट कर लिया इसी वज़े से इन दोनों का ब्रेकप हुआ था फिर से रूम पर आने के बाद सारा रेविका का कबड देखती है जिसमें बहुत सारे कपड़े थे वो बहुत ही अमीर थी है रेविका इससे पर कहती है पर उनका फैमिली लाइफ नहीं है रेविका हमेशा कंसरर रहती थी उसके जादा फ्रेंड नहीं थे इस कॉलेज में सारा सिर्फ उसकी एक ही फ्रेंड बनी थी नेकसिन में सारा को प्रोफेसर रॉबर्ट के पास आया हुआ देखते है सारा ने ज़रा लेट एडमिशन लिया था तो इस वज़े से एक क्लास उसे नहीं मिलने वाला था पर फिर भी वो प्रोफेसर से बात करती है प्रोफेसर ने कहा कि बहुत सारे स्टूड़न को मेरा क्लास करना तुम मैंसा अलग क्या है वो इसके लिए उसे मना कर रहे थे पर सारा ने उन्हें बहुत कन्विंस किया प्रोफेसर फिर उसे कहते है कि तुम मैं पैशन और स्टाइल दोनों है तो इस वज़े से उसे क्लास में वो ले लेते हैं आज रात फिर से Tracy एक पार्टी में जाने वाली थी तो Sarah और Rebecca दोनों से बुच्छती है Rebecca को जादा पार्टी करना अच्छा नहीं लगता था तो इस वज़े से उन्हें वो मना कर देती है पार्टी में Tracy को कोई और मिला उसके साथ वो घर चली गए Sarah बेचारी अकेली थी अब इस टाउन में उसे कुछ भी पता नहीं था तो उसने Rebecca को कॉल किया रात में फिर ये तोनों कैफे में आते हैं Rebecca ने कहा कि कल में फ्री हो तो एक पूरी सीटी घुमा सकती हो नेकलेस नोटिस किया Sarah कहती कि मेरी सिस्टर का है उसकी सिस्टर की अल्रीडी डेथ हो चुकी है वो और उसकी सिस्टर बहुत ही क्लोस थे तो उसी के नाम का टैटू भी उसने बनवाय हुआ है Rebecca और Sarah में डील हुई थी कि एक दूसरे के कपड़े पहन सकती है नहीं था तो अपने साथ उसे लेकर आती है इस तरीके से कैट को हस्टेल में लाना अलाओड नहीं है पर फिर भी सारा रिस्क ले ही लेती है Rebecca को भी ये गैट बहुत अच्छी लगी Sarah ने नोटिस कि रेवेका ने उसका नेकलेस पहना हुआ है Sarah उसे कहती है कभी ये नेकलेस फिर से पहनना मत नेकसीन में हम देखते है कि Sarah जब कैंटिंग में काम करे ही थी तो स्टेफन उसे पास आया कहता है आज रात क्या तुम मेरे साथ डिनर करने के लिए आओगी स्टेफन करिजमेटिक था अच्छी तरीके से फलर्ट करता था तो Sarah ने इसके लिए हा कह दिया Sarah जब रूम पर आई तो Rebecca उसके लिए बहुत ही एकसाइट थी कहती है कि मैंने तुम्हारे फेवरेट कंसर्ट के दो तीकिट लाए हुए है एक अंसर्ट आज राद ही था Sarah ने पहले दो से मना किया पर Rebecca अपसेट हो गए तो इस वज़े से उसके साथ चलने के लिए मान जाती है स्टीफन और इसकी डेट उसने ज़रा पॉस्पॉन कर दी आज राद सारा अपने कबड़े Rebecca को देती है उसने उसे earrings भी दिये Rebecca की ears में earrings के लिए hole नहीं था तो directly earrings ही उसमें डाल देती है उसका खून भी बहने लग गया था ये earrings सारा ने दिया तो पहननी तो पड़े गई इस तरीके से उससे अपसेस्ट हो गई थी हमेशा ट्रेसी सारा को कहीं ना कहीं बाहर लेका जाती है ये बात भी Rebecca को अच्छे नहीं लगती एक राद ट्रेसी के रूम के बाहर ही उब बैठी हुई थी जब ट्रेसी बाहर आई तो बहुत ही गुस्से से उसे देखती है इस बात से ट्रेसी डर गई और अगली दिन सारा से इसके बारे में बात कर दिया सारा ने जब रेवेगा से इस बारे में पूछा तो रेवेगा ने कहा कि रात में मैं ऐसे ही घूम रही थी उल्टा ट्रेसी ने ही मुझे खबरा दिया था एक दिन सारा अपनी फ्रेंड आईरीन से मिल दिया आईरेन उसे बड़ी थी और सारा को फैशन में जिस तरीके से करियर बनाना है आईरेन ने अल्डेडी उसी तरीके से करियर बना हुआ है उससे मिलने के बाद वो हमेशा इंस्पार होती है ट्रेसी ने सारा को रेवेका के बारे में बताया था तो रेवे का उस पर बहुत ज़ादा गुसा थी रात में जब ट्रेसी शावर ले रही थी तो रेवे का उसके पीछे पीछे आ जाती है उस पर हमला करकर उसकी बेली रिंग उसने निकाल ली ट्रेसी को बहुत ही तकलिफ हो रही थी रेवे का उससे कहती है तुम सारा के लिए अच्छी नहीं हो उसे जरा दूर है ना और इस सब के बारे में उसे पता नहीं चलना चाहिए वरना मैं तुम्हें मार डालूंगी ड्रेसी इस बात से बहुत ज़ादा डर गए आईरीन से मिलने के बाद सारा स्टीफन से मिली थी आज शाम इन्होंने साथ बीता है रात में बहुत ही लेट घर पर आए रेवेका सारा पर गुसा होकर उसे कहती है मैं तुम्हारा वेट कर रही थी तुम्हारा कॉल भी लग नहीं रहा था रेवेका का इस तरीके से सारा से बात करना ये स्टेफन को सही नहीं लगता सारा उससे कहती कि वो सिर्फ जरा वरीड थी अगली दिन जब फिर से रेवेका को लेकर बात कर रही थी तो स्टेफन कहता है शायद वो तुम्हें लाइक करती है शायद उसे लड़ गया बसन है तो इसी वज़े से तुम्हें लेकर वो जरा प्रोडेक्टिव है अब हम मूवी में देखते हैं कि ट्रेसी ने अपना रूम ही बदल लिया था सारा से वो बहुत ही दूर रहती थी अगर सारा ने भी उससे बात करने की कोशिश की तो ट्रेसी वहाँ से चली जाती एक रात सारा और स्टीफन ने प्रॉपर टेट पर गए ये एक दूसरे को बहुत ही लाइक करते थे तो आज रात एक दूसरे के साथ हैं इंटिमेट हो गए सारा रात में घर पर नहीं आई तो रेवेका उस पर बहुत जादा गुस्सा हो गई थी है उसका मोबाइल घर पर ही था और उसके एक्स बॉइफ्रेंड जेसन का कॉल आता है रेवेका एक कॉल उठा लेती है और सारा होने का प्रिटेंड करती है रेवेका ने जेसन से फोन पर ही इंटिमेट बाते किये अगली दिन जब सारा घर पर आए तो होस्टल के एडमिनिस्टेटर ने उसकी कैट को देख लिया था और वो एक कैट यहाँ पर नहीं रख सकती है अब कैट कहीं नहीं कुछ ना कुछ तो करना था सारा फिर कैट को लेकर आईरेन के पास आए वो उसी इस कैट को रखने के लिए कहती है पर आईरेन ने कहा मैं हमेशा अलग-अलग कंट्रीज घूमती रहती हो तो इसका खैल नहीं रख पाऊंगे आईरेन के पास एक बेटर आइडिया था उसने का तुम मेरे साथ इस घर में रह सकती हो वैसे में जादा घर पर नहीं रहती है यहाँ पर तुम इस कैट का खैल भी रख पाऊगी सारा को भी आईरे बहुत अच्छा लगा था जब इस सब के बारे में वो रेबेगा को बताती है तो इससे वो अपसेट हो गई थी वो किसी भी हालत में सारा को रोकना चाती थी एक दिन जब सारा रूम में नहीं थी तो उसकी कैट को लॉंटरी में लेकर जाती है वही वर उसका मर्डर उसने कर दिया सारा जब फिर से वापस आई तो रेबेगा रोने का नाटक कर दिया कहती कि मैं बाहर गई थी और कैट कहीं गूम हो गई है सारा ने कैट को ढूणने की बहुत कोशिश की वो अपसेट हो गई थी पर ये सिर्फ एक्सिरंट था तो इसके लिए रेबेगा को उसने माफ कर दिया अब इनका थैंसगिविंग आ चुका था सारा के पैरंस जाते थे कि वो घर पर आया पर सारा घर पर नहीं जाना चाहती थी क्योंकि थैंसगिविंग के वक्त ये उसकी सिस्टर की डेथ हुई थी रेबेगा ने कहा कि तु मेरी फैंबिली के साथ थैंसगिविंग कर सकती हो सारा को अल्रेडी स्टीफन ने भी पूछ लिया था वो उसी के साथ जाने वाली थी नेकसीन में हम देखते है कि सारा को उसके प्रोफेसर ने अपने ऑफिस में बुलाया वो कहते कि मैं फैशन विक के लिए पैरिज जाने वाला हूँ इस सब का खर्चा कॉलेज करेगा और मेरे साथ मैं मेरी असिस्टन को लेकर जा सकता हूँ अगर तुम चाहो तो मैं तुमें लेकर जाओंगा सारा इसके लिए एकसाइड हो के तब प्रोफेसर उससे किस कर लेता है वो डिस्टब होकर यहाँ से चली जाती है जो भी हुआ था इस सब के बारे में उसने रेवेका को बताया रेवेका को इस बात पर बहुत जादा गुस्सा आता है वो सारा को कंप्लेंट करने के लिए गहती है पर सारा जादा ट्रबल नहीं चाहती थी रात में फिर रेवेका प्रोफेसर के पास गई उन्हें कहती है मुझे मेरा टम चेंज करना है मुझे आपकी क्लास लेनी है प्रोफेसर कहते है कि ऐसा कुछ भी अलाउड नहीं है रेवेका ने कहा कि आप से पढ़ने के लिए में कुछ भी कर सकती हूँ उसने यहाँ पर प्रोफेसर को रिजाने की कोशिश किये प्रोफेसर भी उसके जाल में आके प्रोफेसर उसके साथ इंटिमेट होने वाले थे तो भी ओ चिलाने लगगी इन दोनों की बीच में जो भी बाते हुई थी यह रेवेका ने सारी रिकॉर्ड कर ली थी प्रोफेसर बहुत डर गया कहता है इस टेप के लिए में तुम्हें पैसे दे सकता हूँ रेवेका ने कहा तुम्हें अब इसका अंजाम भुगतना पड़ेगा रेवेका ने टेप डारेटली कॉलेज की डीन को दे दी इस वज़े से प्रोफेसर का जॉब चला जाता है सारा ने तो डिसाइड किया था कि थैंस गिविंग के लिए वो स्टिफन के साथ ही जाएगी अब रेवेका को उससे रोगना था रेवेका जाती थी कि सारा उसके साथ आ है तो इस वज़े से अपने आपको कट कर लेती है सारा ने जब एचोड देखी तो रेवेका उससे कहती है कि मैं स्टीट से जा रही थी और एक आदमी ने मुझे लूट लिया मैंने उससे रोगने की कुशिश की और इस वज़े से उसने चाको से मुझे वर वार किया था सारा को रेवेका के लिए बुरा लगता है वो डिसाइड करती है कि रेवेका के साथ यो थैंसगिवन्स पेंट करेगी रेवेका का हाउस बहुत ही बड़ा था सारा उसके साथ आ रही है इसके बारे में उसने अपने पैरेंट्स को भी बताया हुआ नहीं था डिनर पर रेवेका के पैरेंट्स सारा से गयते हैं कि रेवेका ने कभी भी अपने फ्रेंट को घर पर नहीं राया था वो सारा के लिए अलग सा रूम देने वाले थे पर रेवेका इसके लिए मना कर देती है सारा ने रेवेका का रूम देखा तो एक लड़की की पेंटिंग मनी हुई थी जब वे टाउन के कैफे में जाती है तो सारा ने उसी लड़की को नोटिस किया जाते जाते वो लड़की रेवेका से मिली उसे कहती है कि हम दोनक कभी भी फ्रेंड्स नहीं थे है स्कूल में रेवेका उस लड़की से भी अफसेस थी उसके साथ भी उसने कुछ गलत किया था सारा को अकेला देख कर रेवेका की मदर उसे बात करती है कहती है क्या Rebecca उसकी medicine ले रही है सारा को इन medicine के वारे में कुछ भी पता नहीं था जब दोनों फिर से अपने college में आए तो सारे Rebecca का सारा सावान चेक करती है इसमें उसे उसकी pills मिल गे जो Rebecca ने ली ही नहीं थी इसके वारे में सारा ने Stephen को बताया दोनों मिलकर इस पर research करते है तो ने पता चला कि bipolar disorder की medicine है एक psychotic condition थी Stephen कहता है कि मुझे लगाई था कि Rebecca के साथ कुछ ना कुछ तो गड़बड है सारा जाकर Irene के साथ रहने वाली थी तो एक दिन Rebecca जाकर Irene जिस club में जाती है वहाँ जाकर उससे हो मिली Irene को Rebecca के बारे में कुछ भी पता नहीं था Rebecca ने उसे रिजाने की कोशिश की उसके साथ उसके घर चली जाती है सुबा जब वो रूम पर आई तो सारा से कहती है कि मुझे एक tattoo करवाना है Sarah उसके साथ की Rebecca ने जो tattoo बनवाय था ये सारा के sister का नाम था Rebecca कहती है कि तुम मुझे अपनी sister मान सकती हो ये बात सारा को बहुत ही गलत लगी वो गुस्से में यहां से चली जाती है Rebecca के बारे में उसे जो भी पता चला था अब इसके बाद उसके साथ नहीं रहना जाती थी अपना सारा सामान लेकर उस स्टीफन के या शिफ्ट हो जाती है वो जाती तो आइरीन के आपर आइरीन का कॉल नहीं लग रहा अपने सामान में स्टीफन को अपनी sister का necklace मिल नहीं पाता सारा डर गई थी तो अपना सारा सामान लेने के लिए उसने स्टीफन को ही बेजा था स्टीफन रेवेगा से कहता है कि मुझे पता है क्यों नेकलिस तुम्हारी पास है वो तुम्हें वापस करना पड़ेगा नेकसे ने हम देखते हैं कि सारा को ढूंटे ढूंटे उसका ex-boyfriend उसके college पर आ गया था रेवे का डोर नहीं खोलती तो जेसन कहाँ पर रहता है इसके बारे में information डोर की नीचे से डाल कर वहाँ से चला जाता है रात में रेवे का जेसन के room में आ गए और वही पर उसका murder कर डालती है सारा को कोई trouble थे उसे अच्छा नहीं लगता था रात में आजाने से सारा को आईरेन का message आया इसमें लिखा था कि ओर trouble में है और उसे अपने room पर बुला रही थी इस message के बारे में सारा ने स्टीफन को call कर कर बताया और वो directly आईरेन के पास पोच गए वह आप और उसने देखा कि रेवेगा ने आईरेन को उसके बेड़ से बंदा हुआ था रेवेगा के हाथ में गन थी उसे कहती है मैंने तुमारे लिए सब कुछ किया पर तुमें मेरी कदर ही नहीं है मैंने उस प्रोफेसर से बतला लिया तुमारे इस वाफरेंट को मार डाला तुम कभी वे मेरी बनोगी नहीं सारा रेवेगा को मैनोपिलेट करने के लिए सब कुछ चीज़े उसे हा कहती है रेवेगा फिर भी उसे मारने वाली थी तो सारा और उसकी बीच में फाइट हो गए इस फाइट में सारा विंडो से नीचे गिरने वाली थी तब स्टीफन वहाँ पर पहुँच गया वो रेवेगा को मार कर भेहोश कर देता है वो सारा को बचाने लग या तब रेवेगा ने जोर से स्टीफन पर हमला कर दिया वो वही पर भेहोश हो जाता है उपर आकर सारा ने अब रेवेगा की गन ले ली थी वो उसे शूट करने का ट्राय कर थी है पर गन में कोई भी गोली नहीं थी रेवेगा ने देखकर कहा कि मैंने तुम से बहुत प्यार किया था वो अब उसे सीरियसली मार डालने वाली थी रेवेगा सारा का गला खोटने लग जाती है अचानक से सारा ने सारा स्ट्रगल छोड़ दिया रेवेगा जैसे ही उसका गला छोड़ दिया तो सारा ने एक knife लेकर रेवेगा के पेट में डाल दिये सारा ने उससे कहा कि तुम कभी भी मेरी friend ठीक ही नहीं रेवेगा की वही पर date हो जाती है सारा की sister का necklace अभी उसने पहना हुआ था तो रेवेगा ने उसे चीन लिया इस incident के बाद Stephen को भी जादा लगा नहीं था तो वो भी ठीक हो जाता है रेवेगा फिर से अपने old room में shift कर देती है जो हुआ उसे भुला कर Stephen के साथ live में आगे बढ़ने के लिए रेड़ी थी और यही बढ़े movie end हो जाती है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजएगा बहुत सारी movies लेकर आते रहता हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजए और बेल नोटिवेशन आइकोन दाने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमुई के साथ तब तक लिए थैंक्यो और आप अपने आपका खैल रखिया